हेलो स्टूडेंट्स आज हम सातवी कक्ष्या के एक इंपोर्टेंट चैप्टर प्राणियों में पोशन के बारे में पढ़ेंगे इस अध्याय में पोशक तत्वों की आउशकता सभी जीवों को क्यों होती है आहार का अर्थात बोजन का अंते ग्रहन अंते ग्रहन में बोजन कैसे ग्रहन करते हैं सभी जीव इसकी विधी के बारे में और सरीर में बोजन के उप्योग के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले आउशक्ता बोजन की आउशक्ता पोशन की आउशक्ता क्यों होती है पोशन की आउशक्ता मुख्य रूप से तीन कारणों से होती है नमबर वन उर्जा प्राप्त करने के लिए नमबर दो सरीर की वरधी के लिए और नमबर तीन सरीर की टूटी फुटी कोशिकां और उत्तकों की मरमत के लिए तो सभी प्राणियों में पोशन की आवश्यक्ता तीन कारणों से होती है उर्जा के लिए, व्रधी के लिए और मरमत के लिए पोशन के विभिन चरण होते हैं सभी प्राणियों में पोशन के अलग-अलग चरण होते हैं सबसे पहले पहला चरण होता है अंते ग्रहन बोजन को सरीर के अंदर ग्रहन करना प्रवेश करना उसके बाद बोजन का पाचन उसके बाद उस पचे वे बोजन का आउसोशन शरीर की कोशिकाओं के अंदर उस बोजन का आउसोसन और उस बोजन को सरीर का ही एक भाग बनाना इसे हम बोलते हैं स्वांगी करण और उसके बाद एपाचित बोजन को या कह लीजिए अपसिस्ट पदार्थ को सरीर से बाहर निकालना ये सबी पोशन के चरण हैं अंते ग्रहन, पाचन, आउसोशन, स्वांगी करण, निसकाशन आईए बारी-बारी से हम सबी को पढ़ें सबसे पहले आता है अंते ग्रहन, विभिन जीवों का आहार वे विधी भिन भिन होती है सबी अलग-अलग परकार के जो जीवोते हैं उनका आहार भी अलग-अलग होता है और भोजन को अंते ग्रहन की विधी भी अलग-अलग होती है हम पढ़ेंगे मानव में पाचन, मानव आहार नली के विभिन भाग होते है हमने इसको छे बागों में बाट सकते हैं मानो आहर नली को मुख गुहिका, ग्रास नली, अमाश्य, शूदात्र, व्रहतात्र, और मलद्वार मुख गुहिका से स्टार्ट करते हैं यह बोजन को अंते ग्रेहन करने का बोजन जहां से हम इंटर करवाते हैं उसको हम मुख गुहिका बोलते हैं मुख गुहिका में च्यार परकार के दात होते हैं करतंक, रदनक, अगरचरणक और चरणक करतंक संख्या में आठ होते हैं रदनक जो सबसे सामने वाले होते हैं च्यार नीचे और च्यार उपर इन दातों को हम कृतंक बोलते हैं मनुश्य में इसके साइड में ए दो नीचे और दो उपर रदनक ठीक इसके और पिछे की तरफ जाते हैं इनको बोलते हैं अगर चवरनक जो चार नीचे के जबडे में होते हैं चार उपर के जबडे में होते हैं और सबसे पिछे चवरनक हो होते हैं छे नीचे वाले जबडे में होते हैं तीन एक तरफ तीन एक तरफ छे उपर वाले जबडे में होते हैं तीन एक तरफ तीन एक तरफ इस तरह से एक जो मैचे और मनुश्य होता है उसमें टोटल बतीस दांत होते हैं ठी किसी तरह मुख गुहिका में एक जीब होती है जिसमें लार का निर्मान होता है, लाला गरिंदी जीब पर उपस्थित होती है और जीब भोजन का स्वाद चकने में भी शायता करती है उसके बाद दूसरे नमबर पे आती है गरास नली को ग्रिसी का भी बोलते है ग्रास नली केवल भोजन को मुख गुईका से अमासे में बेजने का काम करती है उसके बाद आता है अमासे अमासे जे आकार का होता है भोजन का संग्रहन अमासे में ही होता है टेंपरेरिली जो स्टोरेज होती है वो अमासे में होती है अमाश्य में बहुत सारे पाचक रस उत्पन होते हैं उनमें हाइड्रोकलोरिक अमल भी होता है ये हाइड्रोकलोरिक अमल हानिकारक जीवानों को भोजन के साथ यदि कोई हानिकारक जीवानों आते हैं तो उनको नस्ट करने का काम भी हाइड्रोकलोरिक अमल करता है पाचक रस बोजन के पचाने में बोजन का कुछ भाग अमाशे में पचता है पचाने में साहिता करते हैं अमाशे के बाद आता है चुदात्र चोटी आत नाम इसका चोटी आत चुदात्र है लेकिन लंबाई आहारनाल में सबसे अधिक इसी भाग की लंबाई होती है साथ दसमलाव पांच मीटर लंबाई चुदातर की होती है अगनास्य से चुदातर के अंदर अगनास्यीक रस आता है जो भोजन के पाचन में साहिता करता है इसी तरह यकृत से पितरस भी चुदातर में आता है यकृत से पितरस चुदातर में आता है और ये पित्रस वसा के पाचन में साहिता करता है यकृत हमारे सरीर की मानव सरीर की सबसे बड़ी ग्रिंथी होती है चुदातर के अंदर ही उंगली के समान कुछ उबरे हुए संरचनाए होती है जिनको हम दीर ग्रूम या रसांकुर बोलते है और ये जो दीर ग्रूम है या रसांकुर है यहाँ पर पचे वे भोजन का आउसोशन होता है तो आउसोशन वाला जो काम है मानव में वो शुदातर में दीर ग्रूम की साहिता से होता है शुदातर के बाद आता है व्रहतातर बड़ी आन इसकी लंबाई एक दस्मलाओ पाँच मीटर होती है ये वरहतातर में जल और लवन जो फालतू पानी होता है लवन होता है उसका आउसोशन होता है लास्ट का जो भाग है आहर नाल का उसको हम मलदवार या गुदा बोलते हैं ये जो मलद्वार या गुदा है ये अपसिस्ट पदार्थों को बाहर निकालने का काम करता है विभिन परकार की ग्रंथियां मानव पाचन तंत्र में होती है जैसे लाला ग्रंथी, यकृत, अगनाश्य, ये सभी ग्रंथियां पाचक रस उत्पन करती है आहारनाल और पाचक ग्रंथियां ये मिलकर पाचन तंत्र का निर्मान करती है पाचन तंत्र आहारनाल और इन ग्रंथियों से मिलकर बनता है रूमिनेंट कुछ पशू होते है जो इनको रूमन्थी भी बोलते है गास खाने वाले पशों को हम रुमिनेंट बोलते हैं इन में भोजन पहले रुमेन में इकठा होता है रुमेन पर्थम अमास्य होता है पहला अमास्य होता है यहां पर भोजन इकठा होता है भोजन इकठा होने के बाद जुगाली करते हैं जो पशो उस भोजन को दुबारा से मुंग के अंदर मुख गुहिका के अंदर लाकर उस बोजन को चबाने का काम करते हैं इनके रुमन्थी जो होते है या रुमिनेंट जो होते है उनमें सेलूलोज में कुछ जीवानू होते है वो जीवानों पाचन में बोजन के सेलूलोज के पाचन में ये जीवानों साहिता करते हैं एक बहुत एक कोशी की चोटा जीव होता है जिसको हम बोलते हैं अमीबा अमीबा में पाचन किस तरह से होता है अमीबा में पाचन से पहले बोजन का ग्रहन किस तरह से होता है बहुत चोटी चोटी उबरी हुई सी संरचनाई उंगली जैसी संरचनाई होती है जिनको हम पादाब बोलते हैं ये पादाब भोजन को पकड़ने में भी साहिता करती है और आमीबा को एक जगें से दूसरी जगें मू करने में भी एक जगें से दूसरी जगें जाने में भी पादाब साहिता करते हैं पादाब की साहिता से भोजन को खादे दानी में भोजन को कोशिका के अंदर अमीबा के अंदर लाया जाता है और वहां पर खादे दानी में भोजन इकठा होता है खादे दानी में पाचकरस भोजन का पाचन करती है और भोजन के पाचन से उर्जा उत्पन होती है और यह उर्जा अमीबा की जो कोशिका है उस पूरी कोशिका के अंदर यह कोशिका चली जाती है और जिस तरह से पादाब की साहिता से भोजन को अमीबा की कोशिका के अंदर वापिस अंदर लाया जाता है ठीक इसी तरह से अपसिस्ट इत्पदार्थों को भी पादाब की साहिता से अमीबा की कोशिका से बाहर निकाल दिया जाता है तो ये था प्राणियों में पोशन अगले चैप्टर में हम अगला अगले जो वीडियो है उसमें हम अगला चैप्टर सातवी किलास का विग्यान का लेके आएंगे तब तक के लिए धन्यवाद